कुछ कुछ चीजें देखकर लगता भी है क्योंकि ईरान के हमलों को पाकिस्तान ने नहीं रोका और पाकिस्तान के हमलों को ईरान ने नहीं रोका। लेकिन एक बड़ा सवाल यहाँ पे पैदा हो जाता है कि क्या इंसानों की कोई वक़्त नहीं है इनकी नजरों में? लेकिन यहाँ पे सवाल ये भी तो आ जाएगा ना सर कि भाई आप क्रॉस बॉर्डर जाकर कार्रवाई तो कर सकते हैं, तो फिर आज तक ईरान ने इजराइल के खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई कर दी है? जो सीरिया है आज इतनी बुरी हालत में है कि उस पर अब जॉर्डन ने भी हमला कर दिया, ईरान को भी वही कमजोर दिखाई दिया। और पाकिस्तान की जो आर्थिक स्थिति है वो पूरी दुनिया जग जाहिर है। पाकिस्तान की जो दुश्मनी इंडिया से है, अफगानिस्तान से है, अगल बगल में उसकी तमाम टेंशनें चल रही हैं, सरकार वहां पे कोई ढंग की है नहीं, तो जो कमजोर है उन पर हमला कर दो और इसराइल को डरा दो। पाकिस्तान ने जिस तेजी से ईरान को जवाब दिया, तो क्या पाकिस्तान पर भी इजराइल हमला करे तभी जाके वो इजराइल को जवाब देगा? जितनी तेजी से ये मुस्लिम देश आपस में एक दूसरे को जवाब देते हैं या दे रहे हैं या देने की कभी भी कोशिश करते हैं, उतनी हिम्मत ये इजराइल के खिलाफ, जरा सा एक देश है, चारों तरफ मुस्लिम देश है, क्यों नहीं कर पाते हैं?
dhaakad khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं AKRAM REES KAHN. मुस्लिम देश एक दूसरे पर जितनी तेजी से हमले कर रहे हैं और वहां पर लोगों को मार रहे हैं, उससे कई तरीके के सवाल पैदा हो रहे हैं। लेकिन सबसे अहम सवाल ये पैदा हो रहा है कि भैया जितना गुर्दा आपस में हमला करने पर दिखा रहे हो, काश उतना ही गुर्दा इजराइल को ठिकाने लगाने या सबक सिखाने या फिलिस्तीन को बचाने में भी लगाया होता। ये बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि जॉर्डन ने भी सीरिया पर हमला कर दिया है। जैसे कि आप जानते हैं, अभी 2-3 दिन पहले ईरान ने भी सीरिया में और इराक में हमले किए थे और उसके बाद पाकिस्तान ने भी हमले किए थे और पलट के पाकिस्तान ने भी ईरान पर हमले कर दिए थे। तो ये जो आपस में चल रहा है, क्या इसे सिर्फ नूरा कुश्ती समझा जाए या वाकई में इस पूरे इलाके में मुसलमान आपस में ही लड़ मर जाएंगे और जो इजराइल और अमेरिका और ब्रिटेन तमाम देश चाहते हैं वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे? इसी पहलू के आसपास अपनी बातचीत को रखने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ स्काइप के जरिए फिर से एक बार जुड़ रहे हैं मोहम्मद अहमद काजमी साहब, मीडिया स्टारवर्ल्ड के संपादक हैं और मिडिल ईस्ट पर अपनी पैनी नजर रखते हैं। तो उनके साथ बात की शुरुआत करते हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए।
जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार फिर अपने दर्शकों से मुलाकात करने का मौका दिया।
आपने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के बीच नूरा कुश्ती हुई है, सब कुछ सेटलमेंट है, कुछ कुछ चीजें देखकर लगता भी है क्योंकि ईरान के हमलों को पाकिस्तान ने नहीं रोका और पाकिस्तान के हमलों को ईरान ने नहीं रोका। लेकिन एक बड़ा सवाल यहाँ पे पैदा हो जाता है कि क्या इंसानों की कोई वक़्त नहीं है इनकी नजरों में, बच्चों की कोई वक़्त नहीं है इनकी नजर में, या इन्हें उन्हें जो हम बचपन में मेला देखने जाते थे वहां गुब्बारे फोड़ते थे बंदूक उठा के, वो समझ लिया इंसानों को कि तू अपने यहाँ पे इंसान मरवा ले, मैं अपने यहाँ पे इंसान मरवा लेता हूं।
देखिए, ये बहुत ही सादा एक तरह से जो लोगों के जहन में सवाल आ सकता, बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन कोई भी मुल्क अपने मुल्क की सिक्योरिटी के लिए अपने दुश्मन से निपटना चाहता है, और निपटने में अगर कहीं कोई बाहर की ताकत भी शामिल हो कुछ लोगों को उकसाने, भड़काने, हमले कराने में, तो ये प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर ये मामला सिर्फ दो पड़ोसी मुल्कों का हो तो वो आपस में बहुत आसानी से निपट सकते हैं, लेकिन ईरान का जो कहना है वो अमेरिका और इजराइल कुछ ग्रुप्स को ईरान के खिलाफ बाकायदा सीस्तान बलोचिस्तान में टेररिज्म के हमले कराता है, और उन्होंने बाकायदा अब से पहले एक लीडर को अपने यहाँ गिरफ्तार करके 2010 में फांसी भी दी है। और अभी जो मैंने तेहरान से जो कल बात की उससे ये बात पता चली कि ये जो हमले हुए हैं ये वक्ती तौर पर कुछ नाराजगियां वगैरह दिखाई जा रही हैं, लेकिन ये सब सेटल हो जाएगा। और जिनको ईरान मारना चाहता था वो पाकिस्तान ने खुद यानी वो कार्रवाई करके उन ईरान के दुश्मनों को मारा है। अब दोनों मुल्क क्या कह रहे हैं ये बहुत समझना बहुत ज़रूरी है। ईरान में कई टेररिस्ट हमले हो चुके थे, पिछले दिनों करमान में हुआ, उसके अलावा इसमें सीस्तान बलोचिस्तान में जाहिदान के पास रस्क में हुआ। तो ये हमले बढ़ रहे थे और मुसलसल धमकियां भी थी और हमले करके वो कबूल भी कर रहे थे।
ठीक है, नहीं, हमले अगर बढ़ने की ही बात है तो हमले तो पाकिस्तान में बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं और तमाम आरोप लग रहे हैं अफगानिस्तान पे।
तो
वहां पे तो जाके पाकिस्तान एयर स्ट्राइक नहीं कर रहा है, लेकिन पहले ईरान कर दे रहा है और उसके बाद फिर पाकिस्तान कर दे रहा है। तो क्या इनके लिए सिर्फ लोग एक मसाला है कि भाई तुम भी थोड़ा छोड़ लो, हम भी थोड़ा छोड़ लेते हैं?
देखिए, पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर पे जो कुछ हो रहा है वो सारी रिपोर्टिंग नहीं हो रही इस तरह से जितनी ईरान के अंदर की रिपोर्टिंग हो रही है। अभी तुरखाम बॉर्डर बंद है, कितने लोगों को पता है अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पर? कितने लोगों को मालूम है कि वहाँ बॉर्डर पर एक दूसरे के खिलाफ भी कुछ कार्रवाइयाँ होती हैं? तहरीक तालिबान पाकिस्तान की एक्टिविटीज़ से पाकिस्तान परेशान है और वो उसने रास्ते बंद किए हैं और अफगान रेफ्यूजीज़ को बाहर निकलने के लिए वो दबाव डाल रहा है। लेकिन यहाँ चूंकि ईरान है और ईरान की सपोर्ट वाले ग्रुप्स इजराइल से लड़ रहे हैं, तो वो पूरा फोकस जो है वो ईरान पर ये रहता है कि यहाँ जो भी कुछ हो उसकी रिपोर्टिंग होनी चाहिए, और उसमें अगर सुन्नी शिया मसाला भी मिल जाए तो वाह वाह, उसमें तो मजा ही आ जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये जो मजा आने की चटखारे की बात है, तो वो चूंकि इस इलाके में सुन्नी मेजोरिटी है, लेकिन सुन्नी मेजोरिटी का मतलब सुन्नी मेजोरिटी हुकूमत के खिलाफ नहीं है।
ठीक है जी। ठीक। जी जी जी।
वो कुछ हैं ग्रुप्स ऐसे जिसमें
ठीक है, लेकिन यहाँ पे सवाल ये भी तो आ जाएगा ना सर कि भाई आप क्रॉस बॉर्डर जाकर कार्रवाई तो कर सकते हैं, तो फिर आज तक ईरान ने इजराइल के खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई कर दी है?
ईरान का इजराइल से बॉर्डर तो मिलता नहीं है, ईरान का इजराइल से बॉर्डर नहीं मिलता, बीच में इराक है, सीरिया है, तो दो मुल्क बीच में हैं।
हम्म।
और अभी जो सीरिया पर हमला हुआ है, मैं आपको बताऊं, खैबर शिकन नाम की मिसाइल है जिसका रेंज 1450 किलोमीटर बताया जाता है, और ये जो इदलिब पर हमला हुआ है वो 1230 किलोमीटर है। तो अब इजराइल में बैठे हुए लोग और दूसरे लोग ये साफ कह रहे हैं कि ये इजराइल के लिए एक मैसेज है।
हम्म।
देखिए, वक्त अगर ऐसा आया तो वो जरूर ऐसा करेगा।
हम्म। हम्म।
और खैबर नाम जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जिनको इस्लामिक तारीख का मालूम है ना, वो खैबर और जंग खैबर, तो उसी नाम से उन्होंने वो रखा है, और वो यहूदियों के खिलाफ ही इस्तेमाल हुआ था।
हम्म। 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 जी जी। जंगे खैबर। हम्म।
तो ये और मुझे एक बात याद आती है, अभी एक दो साल पहले न्यूयॉर्क में एक प्रोटेस्ट हो रहा था यहूदियों का, प्रो इजरायली लोगों का, तो उन्होंने एक बैनर उठाया हुआ था, Khyber was your last chance, यानी खैबर जो था वो आपका आखिरी मौका था, अब हमें आप नहीं पीट सकते।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वहां हालात ऐसे हैं कि ईरान इजराइल के खिलाफ जितने भी ग्रुप्स हैं उनको वो सपोर्ट करता है और टेक्नोलॉजी देता है, मौका लगे तो हथियार भी देता है, और वो सरकारी पॉलिसी है उनकी, वो कोई छुपाते
हम्म। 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 इसे ऐसे भी तो कह सकते हैं ना सर, क्योंकि ये जो सीरिया है आज इतनी बुरी हालत में है कि उस पर अब जॉर्डन ने भी हमला कर दिया, ईरान को भी वही कमजोर दिखाई दिया, और पाकिस्तान की जो आर्थिक स्थिति है वो पूरी दुनिया जग जाहिर है। पाकिस्तान की जो दुश्मनी इंडिया से है, अफगानिस्तान से है, अगल बगल में उसकी तमाम टेंशनें चल रही हैं, सरकार वहां पे कोई ढंग की है नहीं, तो जो कमजोर है उन पे हमला कर दो और इसराइल को डरा दो।
नहीं। देखिए, मैं आपको बताऊं कि सीरिया में जो हमला हुआ है उस हमले का तो दमिश्क और तेहरान के दोनों के कॉमन दो दुश्मन बैठे हुए हैं इदलिब में।
हम्म।
इदलिब वो जगह है, अगर लोग मैप में देखेंगे कि वो नॉर्थ सीरिया में है, वो वहां पर सारे जो टेररिस्ट इकट्ठे करके एक तरफ लाए गए थे, सारे बाकी सीरिया से उनको इकट्ठा किया गया है।
हम्म। हम्म।
वहां तुर्की का डिफेंस सिस्टम है ताकि इन पर कोई हमला ना करे।
हम्म।
वहां से इदलिब से ही आज़रबाईजान आर्मीनिया जंग में तुर्की ने यहां से कुछ लोगों को भाड़े के फौजियों के तौर पर इस्तेमाल किया था, यहीं से हेलीकॉप्टर्स के जरिए अफगानिस्तान पहुंचाया गया था।
ठीक है।
तो वहां तो सीरिया की तरफ से कोई एतराज है ही नहीं, सीरिया की तरफ से कोई एतराज नहीं है।
हम्म हम्म
और मेरा एक बात पे यकीन है, सुन लीजिए, जो इराक से बगदाद की से फॉरेन मिनिस्ट्री से जो रिएक्शन आया अरबिल में हमले पर,
हम्म हम्म जी।
और जो इस्लामाबाद से रिएक्शन आया, मैं कल रात एक पाकिस्तान के एक फॉरेन सेक्रेटरी को ये कहते हुए सुन रहा था, उन्होंने कहा कि अगर मैं फॉरेन ऑफिस में होता तो ये कार्रवाई कतई नहीं करता एम्बेसडर वाले मामले की।
हम्म हम्म
तो मेरा अपना तज्जिया ये है कि बगदाद में भी और इस्लामाबाद में भी फॉरेन ऑफिस में कुछ अमरीकी कॉन्टैक्ट में लोग हैं जिन्होंने जल्दी से ये कार्रवाई कर दी।
हम्म ठीक है। जी जी। हम्म हम्म हम्म
अभी आप एक हफ्ते बाद देख लीजिएगा, ईरान और इराक और पाकिस्तान सब एक साथ नजर आएंगे।
हम्म ठीक है। चलिए ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन मैंने कहा कि गरीब मुल्क है, कमज़ोर मुल्क है सीरिया, या यूं कहें जैसे हमारे पश्चिम उत्तर प्रदेश में कहा जाता है कि गरीब की जोरू सबकी भाभी, अमीर की जोरू सबकी दादी। यानी इजराइल जो है वो तो अमीर की जोरू है, दादी है सबकी, लेकिन सीरिया जो है इस स्थिति में हो गया है कि उस पर कोई भी हमला कर सकता है। इजराइल भी हमला करता है, वो इजराइल को भी चू नहीं करता।
नहीं, आप फिक्र ना करें, अब इजराइल भी गरीब की भाभी होने जा रही है। हूती जो है, हूती भी मार रहे हैं और हिजबुल्लाह भी मार रहे हैं।
हम्म हम्म
और हिजबुल्लाह ने जो 2 दिन पहले तकरीर की है लीडर ने, वो ये कह रहे हैं कि अगर कोई तुमने जंग हमारे साथ छेड़ी तो अब हमारी कोई लिमिट नहीं होगी, हम उस हद तक जाएंगे।
हम्म हम्म
आप उसके लिए। अब उसके फौरन बाद वहां प्रोटेस्ट बढ़ गए हैं तेल अवीव में। कल रात प्रोटेस्ट थे, रात को 12 बजे से 2 बजे के बीच में। तो वहां तो अभी मैं बेरूत से मैंने बात की तो वहां से ये बताया गया कि इजराइल में सबसे ज्यादा उनकी तकरीर देखी गई हसन नसरुल्लाह की।
हम्म हम्म हम्म
तो देखिए अब तो इजराइल भी मुझे ऐसा लगता है सबकी भाभी बनने जा रही है।
हम्म यानी सीरिया का जो जवाब देगा वो हिजबुल्लाह देगा। लेकिन आप हिजबुल्लाह का जिक्र कर रहे हैं तो खबर ये भी छपी है कि जो लेबनान के ईसाई लीडर हैं वो कह रहे हैं कि हिजबुल्लाह देश को जंग में झोंकने जा रहा है।
हाँ, वो बिल्कुल अमेरिका के इशारे पर कुछ लोग बयान देने के लिए वहां बैठे हुए हैं, वहां बिठाए गए हैं।
हम्म
इसमें कोई हमें ताज्जुब नहीं करना चाहिए। देखिए, वहां की सरकार का जो फॉर्मेशन है वो ये है कि क्रिश्चियन जो होगा वो प्रेसिडेंट होगा, सुन्नी प्राइम मिनिस्टर होगा, शिया वहां पर स्पीकर होगा।
हम्म
ये फ्रांस की हुकूमत जब खत्म हुई थी तो ये एक सेटअप दे करके गए थे, लेकिन अब इस नए हालात में बगैर हिजबुल्लाह के वहां की कोई सरकार कंप्लीट नहीं होती।
अब मुसलसल अमेरिका की और इजराइल की ये कोशिश है कि हिजबुल्लाह किसी तरह से इसका असर कम हो जाए वहां के फैसलों में, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। एक आध बयान तो हिजबुल्लाह के खिलाफ वहां बेरूत में देने वाले भी लोग रखे गए हैं बाकायदा, और उन बयानों को बिल्कुल ऐसे ही हाईलाइट किया जाता है जैसे मुसलमानों के मामले में मुख्तार अब्बास नकवी का बयान आप छपवा दीजिए, पूरे मीडिया में चलेगा, लेकिन अगर कोई और सच्ची सही बात कहेगा उसकी बात नहीं चलेगी।
जी। ठीक है, जॉर्डन ने भी सीरिया पे हमला कर दिया है और तुर्की भी सीरिया में हमले करता रहता है, यानी सीरिया जो है उस पर कोई भी हमला कर सकता है, उसे कोई भी धुना पीटा और चला गया।
देखिए, सीरिया का गुनाह ये है कि उसके ताल्लुकात ईरान से हैं और ईरान इन फ़िलिस्तीनियों को और हिजबुल्लाह को इनको मदद पहुंचाता है। जोग्राफियाई तौर पर ईरान के बाद इराक, इराक के बाद सीरिया, ये रास्ता ईरान को चाहिए हिजबुल्लाह तक भी पहुंचने के लिए और हमास और जिहाद इस्लामी तक भी पहुंचने के लिए। इस रास्ते को डिस्टर्ब करना किसी तरह से बशार अल असद की सरकार चली जाए। अब वो 2011 से जो तमाशा किया था वो तो नाकाम हो चुका, लेकिन अब भी किसी ना किसी तरीके से उस हुकूमत को कमजोर करने, गिराने की कोशिश मुसलसल रहती है और उसमें वही लोग हैं, तुर्की, इजराइल, <clears throat> वही मुल्क हैं जो तुर्की, इजराइल, अमेरिका, सऊदी अरब भी ढका छुपा करके, तो वो कोशिश वही रहती है कि किसी तरह से ऐसी सरकार आ जाए कि जो इजराइल और अमेरिका की पसंद की हो और फिर बिल्कुल सब कुछ ठीक ठाक चलेगा। लेकिन हालात लग नहीं रहे कि उनकी मर्जी की सरकार वहां पर आ पाएगी।
जैसे पाकिस्तान ने ईरान को जवाब दिया, वैसे सीरिया ने कम से कम जॉर्डन को ही जवाब दे दिया होता। चलो ईरान के नजरियात वाले लोग वहां बैठे हैं, जॉर्डन ने भी तो 10 लोग मार दिए ना हमला करके।
हाँ, जॉर्डन की तरफ से जो खबर आ रही है वो ये कि उसने जो नारकोटिक्स और मंशियात स्मगल करने वाले हैं उन पर हमला किया है। अब सीरिया उस पर किस तरह से रिएक्ट करता है, नहीं करता है। जॉर्डन खुद अपने आप में एक छोटा सा मुल्क है और जॉर्डन भी इजराइल के साथ उसका तालमेल है जिस तरह से मिस्र का है। तो ऐसी सिचुएशन में जब गाजा जंग चल रही है, ऐसे वक्त में क्या कोई जवाबी कार्रवाई होगी नहीं होगी, ये तो वहीं बैठे हुए लोग दमिश्क में या तेहरान में बैठे हुए लोग ही शायद फैसला करेंगे कि क्या करना है।
पाकिस्तान ने जिस तेजी से ईरान को जवाब दिया, तो क्या पाकिस्तान पर भी इजराइल हमला करे तभी जाके वो इजराइल को जवाब देगा?
देखिए, पाकिस्तान का जो जवाब है वो बहुत ही, देखिए बहुत ही दोनों तरफ से एक बात आई है बड़ी कॉमन। ईरान ने कहा, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने कि उसमें फॉरेन नेशनल मारे गए हैं, यानी ईरानी नहीं मारे गए। उधर से भी जो मारे गए हैं वो पाकिस्तानी मारे गए हैं। तो मुख्तसर यह है कि दोनों ने बॉर्डर पार करके अपने अपने दुश्मनों को निपटाने की कोशिश की है।
और इसमें तालमेल है।
अच्छा, ये बच्चे दुश्मन हो सकते हैं, वो महिलाएं जो मरी हैं वो दुश्मन हो सकती हैं सर।
अरे साहब, अगर कोई फैमिली है, फैमिली के साथ रह रहा है टेररिस्ट, अरे साहब ये जो वहां पर हुआ अरबिल में, वहां एक बहुत बड़ा बिजनेस टाइकून था जिसके इसराइल से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। जाहिर है जिस घर में वो रह रहा है अगर उसको मारना है और उसके आसपास उसकी फैमिली है तो वो मरेगी। वो मुझे ऐसा लगता है
तो ठीक है, फिर तो इजराइल अगर गाजा में मार दे रहा है और वहां बच्चे और महिलाएं मर जा रहे हैं तो क्यों हल्ला मचा पड़ रही है उस पर फिर?
नहीं, तो उसमें देखिए वो उसको हमास की तादाद क्या है, कितने लोग हैं, क्या 25,000 30,000 को मारना डिस्प्रोपोर्शनेट नहीं है? ये तो चीजें समझने वाली वक्त के साथ साथ आने वाली हैं। लेकिन ये बात अपनी जगह सही है कि मैंने इस सिलसिले में तेहरान से भी बात की और बैरूत में भी बात की, और मुझे लगता है कि ये बात बहुत ही क्लियर है कि ये मुल्क, ये हुकूमतें आपस में मिलकर के ये कार्रवाई कर रही हैं और ये एस्केलेट नहीं होगा, आगे कोई बात ऐसी बढ़ने वाली नहीं है जिसमें हुकूमतों की नाराजगियां ज्यादा बढ़ती हुई नजर आएं।
बाइडन इतने क्यों खुश नजर आ रहे हैं? कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि जो ये हमले हुए हैं ईरान की तरफ से, इससे साफ है कि ईरान को कोई पसंद नहीं करता है इस इलाके में।
हाँ, लेकिन उन्होंने एक बात और कही, एक इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात और कही, जब उनसे पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि हूतियों के खिलाफ जो आप हमले कर रहे हैं उससे कोई फायदा हो पाया है, तो उन्होंने कहा कि अगर आप कहें, हाँ, उन्होंने कहा कि अगर आप कहें कि उसका कोई असर हो रहा है तो नहीं, और अगर आप पूछें कि ये हमले जारी रहेंगे तो हाँ जारी रहेंगे।
हाँ, ये रुक ही नहीं रहे हैं भाई। हम्म हम्म
तो ये सुपर पावर का जो खन्नास है वो खत्म होने जा रहा है, और इनको अब जिनको ये हुकूमत भी नहीं मानते, जिनको वो नॉन स्टेट एक्टर कहते हैं, जो रिबेलियन है उनकी नजर में, जो टेररिस्ट हैं, वो उनको पानी पिला रखा है, इस हालत में तो पहुंचा दिया है।
हम्म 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 हम्म
मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरे इलाके में रेजिस्टेंस जो पावर्स हैं, जो ईरान वाली लाइन पर चलने वाली और इजराइल की मौजूदगी को ख़त्म करना चाहती हैं या अमेरिका की मौजूदगी को इस इलाके में ख़त्म करना चाहती हैं, वो दिन ब दिन मजबूत हो रही हैं और उसके नतीजे सामने आ रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
मुझे ऐसा लगता है कि अब जिस तरह से इजराइल की हुकूमत के अंदर कैबिनेट और कैबिनेट का मिनिस्टर ये कह रहा है कि तुम झूठ मत बोलो और अब हम नहीं जीत सकते, तो यहां तक तो बात आ गई है।
हम्म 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 जी
हफ्ते 10 दिन में और आगे क्या होगा ये चीजें देखने की होंगी।
जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अंदर की राजनीति बहुत उठापटक चल रही है, कैबिनेट में से मंत्री उठ उठ के जा रहे हैं और कैबिनेट का जो बजट पास कराने हैं उसमें भी नाको चने चबाने पड़ रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू को। तो सीधे कहा जाने लगा कि भैया अमेरिका भी नेतन्याहू को हटाना चाहता है, लेकिन हम अपने मुद्दे पे ही रहते हैं।
ठीक है, बाइडन बेबस नजर आ रहे हैं हूतियों के सामने, लेकिन एक सवाल फिर आखिर में मैं आपसे पूछ रहा हूं, जितनी तेजी से ये मुस्लिम देश आपस में एक दूसरे को जवाब देते हैं या दे रहे हैं या देने की कभी भी कोशिश करते हैं, उतनी हिम्मत ये इजराइल के खिलाफ, जरा सा एक देश है, चारों तरफ मुस्लिम देश है, क्यों नहीं कर पाते हैं?
भाई हुकूमतें अगर खुद उन दुश्मनों से ही मिली हुई हों तो कौन, और फौज भी कंट्रोल वही लोग आकर के कर रहे हैं। अमरीकी हथियार आते हैं, अमरीकी कमांडर भी आता है, पायलट भी अमरीकी आता है उन्हें उड़ाने के लिए। तो जब अपनी फौज मजबूत ना हो, हुकूमत अवाम की नुमाइंदा ना हो, डेमोक्रेटिक हुकूमत ना हो, और दुश्मन से इस हालत में मिली हुई हो कि जंग चल रही है, 25,000 लोग मारे जा चुके हैं, और सऊदी अरब का फॉरेन मिनिस्टर अब भी कहता हो कि हम इसराइल से ताल्लुकात नॉर्मल करना चाहते हैं, तो इन हुकूमतों को मुस्लिम देश,
लेकिन वो तो ये शर्त लगा रहा है ना सर कि अगर फिलिस्तीन को राज्य का दर्जा दोगे तो।
अरे सब वो शर्त भी बड़ी दिलचस्प है। मैं आपको एक बड़ी दिलचस्प बताता हूं कि देखिए, अब से पहले तो ये कहा जाता था कि राज्य का दर्जा दो, स्टेट बनाओ। अब क्या कहा जा रहा है कि स्टेट बनाने के लिए रास्ता हमवार करो, यानी आपको झूठ के बाद झूठ बोलने की गुंजाइश बनी रहे।
हम्म हम्म हम्म
नेतन्याहू अब इतनी बात भी नहीं सुन रहे जो जाहिर हो रहा है। तो ये सिर्फ वादा करना है, अभी देना दिलाना कुछ नहीं है। अब वो वादा करने के लिए भी तैयार नहीं है, इतने वो ढीठ हो चुके हैं। उसके बावजूद भी अरब हुकूमतें उसके साथ जुड़ना चाहती हैं। इससे ज्यादा सुसाइडल कुछ नहीं हो सकता और इससे ज्यादा कमजोर हालत नहीं हो सकती।
हम्म हम्म। एक सवाल जो हमने उठाया था शुरू में, उसी को आखिर में सामाजिक तौर पे लाना चाहता हूं। आप भी सामाजिक व्यक्ति हैं, आपको नहीं लगता मुसलमान आपस में जैसे लड़ते हैं जितनी तेजी से और आपस में एक दूसरे के खून खराबा तक कर डालते हैं, वैसे दूसरों के सामने उस तरीके से डट के अपनी बात तक नहीं रख पाते?
उसकी वजह यही है कि हमें मुसलमानों को आपस में बांटने का इंतज़ाम बहुत ज़्यादा किया गया है, मस्जिदों के अंदर से लेकर के सड़क तक। मैं अभी 2-4 दिन पहले कोई वीडियो देख रहा था, वो बरेलवी और इसके उसके बीच में ऐसी ऐसी बातें कर रहा था बेहुदा कि ऐसे लोग खुद बांटने का इंतजाम करते हैं।
हम्म
देखिए, मैं तो उस पर यकीन रखता हूं जो ईरान के रेवोल्यूशन के लीडर, जो पहले लीडर थे आयतुल्लाह खुमैनी, जिन्हें इमाम खुमैनी भी कहा जाता था, और आज भी वो यही कहते हैं कि जो भी सुन्नी शिया इख्तलाफ की बात करे, जो इख्तलाफ बढ़ाने की बात करे, जो नफरत बढ़ाने की बात करे, ना वो सुन्नी है ना शिया है, बल्कि दुश्मन ताकतों का एजेंट है।
हम्म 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 हम्म
दुश्मन ताकतों ने, आपने हमने देखा मीडिया में किस तरह से जब कभी वेस्टर्न मीडिया ईरान का जिक्र करता है तो उसे शियों का लीडर कहता है, जब सऊदी अरब का जिक्र करता है उसे सुन्नियों का लीडर कहता है। यानी नीचे तक पेनिट्रेट कराना चाहते हैं कि हर आदमी हर वक्त दिमाग में यही रखे, ईरान शिया, सऊदी अरब सुन्नी, और बस लड़ पड़ो।
हम्म हम्म
तो ये माहौल बनाया जाता है। अगर हम उससे होशियार रहें, अपने अंदर के दुश्मन से भी और बाहर के दुश्मन से भी, तो मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादा आसान हो जाए फैसले लेने।
बिल्कुल सही आपने कहा है कि चारों तरफ ऐसा माहौल बनाया गया है। लेकिन इसी के साथ आखिर में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मुसलमान कब तक इन्हीं बातों में घूमते रहेंगे कि उनके आसपास ऐसा माहौल बना दिया जाता है, कभी उनको लव जिहादी बता दिया जाता है, कभी उनको लैंड जिहादी बता दिया जाता है, कभी उनके बारे में कह दिया जाता है ये तो गंद फंद खाते हैं, 4-4 बीवियां रखते हैं, 40 बच्चे पैदा करते हैं। आखिर कब मुसलमान इस बारे में सोचेंगे कि हमें लेके जो नैरेटिव बनाए जाते हैं वो सही नैरेटिव नहीं है, हम खुद अपनी एक इमेज बनाएंगे और उस पर गौर करेंगे। आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया, और बहुत सारे चीज़ों पर क्लियरिटी भी दी, बताया भी हमारे व्यूअर को। फिर आपके साथ किसी और मुद्दे पर जुड़ने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.